हेलो एट क्लास, तो ये लेक्चर नंबर टू है four lesson pollution of air and water. ठीक है, तो हम बात कर रहे थे कि what is, हमने पढ़ लिया इससे पहले वीडियो में कि पोल्यूशन किसे कहते हैं, पोल्यूटेंट किसे कहते हैं और एक प्योर एयर के अंदर क्या-क्या होता है, और जब उस प्योर एयर के अंदर कुछ हार्मफुल सब्सटेंस आ जाते हैं तो फिर वो पोल्यूट हो जाती है। और वो हार्मफुल सब्सटेंस हमने पढ़े carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen oxide, smoke and dust. अब हमने पढ़ा कि इन दिनों में एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से बच्चों को श्वास संबंधित बीमारियां होने लगी हैं। और ये तो बात करें बच्चों वाटर की, एयर की, अब बात करें वाटर की, तो देखिए आप सभी जानते हैं कि water is the most common liquid, है ना, which is present around us. Fresh water is present in rivers. जो स्वस्थ पानी है, स्वच्छ पानी है, वो नदियों में, है ना, तालाबों में, इनमें देखने को मिलता है। Some fresh water is also present under the ground. कुछ जो पानी है साफ, वो अंडर द ग्राउंड भी देखने को मिलता है। Due to increasing water pollution, water borne disease are also increase day by day. क्योंकि पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है तो इस वजह से जो बीमारियां हैं वो भी बढ़ती जा रही हैं। क्योंकि कुछ बीमारी ऐसी होती है जो वाटर बोर्न होती हैं। वाटर बोर्न डिजीज़ का मतलब होता है वो डिजीज़ जो किसकी वजह से होती है, पानी की वजह से होती है। आगे चल के हम बहुत सारी डिजीज़ पढ़ेंगे जो पा, आ, पानी से देखने को मिलती है। In this chapter we will discuss how air and water get polluted. ये भी पढ़ेंगे किस तरह से पोल्यूट होती है, what are the harmful effects of air and water, ये गंदी हो भी जाए तो इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, and how air and water pollution can be control, किस तरह से कंट्रोल मिनिमाइज किया जा सकता है। तो बच्चों सबसे पहले आता है एयर पोल्यूशन। एयर पोल्यूशन देखिए, the air over large city is heavily contaminated with harmful gas, है ना। जो बड़े शहर हैं जैसे दिल्ली की बात करें, है ना, जयपुर बॉम्बे की बात करें, इन जैसे शहरों में जो एयर है वो बहुत ज़्यादा कॉन्टामिनेटेड हो चुकी है, क्योंकि उनके अंदर sulphur dioxide, nitrogen oxide, carbon monoxide, smoke and dust आ चुके हैं। The contamination of air with harmful gas like sulphur dioxide, nitrogen oxide, carbon monoxide, smoke and dust is called air pollution. ये तो हमने पहले ही पढ़ लिया था। जब एयर, प्योर एयर के अंदर sulphur dioxide, nitrogen oxide, carbon monoxide, smoke, dust ये सभी आ जाती हैं तो वो एयर क्या बोली जाती है, एयर पोल्यूशन बोला जाता है, उसको एयर पोल्यूशन बोलते हैं, ठीक है ना। और जो ये आए जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड वगैरह, इनको क्या बोलते हैं, पोल्यूटेंट। इनको क्या बोलते हैं, एयर पोल्यूटेंट। देखिए यहाँ पे मैं आपको अंडरलाइन कर देता हूँ, करवा के दिखा देता हूँ, जिससे आपको आसानी हो जाए। क्या बोलते हैं बच्चों, एयर पोल्यूटेंट। इनको मैं आपसे पहले डिस्कस कर चुका हूँ और ये ऊपर की लाइन भी मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ। A substance becomes an air pollutant when it's present in air in such concentration which is high enough to have a harmful effect on the living or non-living things. देखो एक थोड़ी मात्रा में होना कोई बड़ी बात नहीं है, पर जब वो उसकी मात्रा हार्मफुल सब्सटेंस की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाए तो बच्चों फिर वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, तो हम उसको फिर एयर पॉल्यूशन बोल देते हैं। The a the major pollutant which cause air pollution, देखो जो मेन मेन है, अभी आपको याद रखना, जो मेन मेन है वो है sulphur dioxide, nitrogen oxide, carbon monoxide, excess of carbon dioxide, ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का होना, ठीक है ना, क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सी बड़ा इंपॉर्टेंट है, S P M suspended particulate matter, इसकी फुल फॉर्म कई बार पूछी जाती है कि एस पी एम की फुल फॉर्म क्या होगी, सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर, जिसके अंदर आपके क्या कहते हैं, धूल, है ना, जिसको डस्ट बोलते हैं, स्मोक और फ्लाई एश। जैसे कि फ्लाई एश क्या होता है, जब कोयले को जलाया जाता है, जो जलाने के बाद जो राख बच जाती है, है ना, वो उड़ जाती है हवा में, उसको फ्लाई एश बोलते हैं। जैसे कि आपने शायद थर्मल पावर प्लांट में सुना होगा, जब कोयले को जलाया जाता है तो चिमनियों के अंदर जो कार्बन का जो कंप्लीट कन्वेक्शन नहीं होता कोयले का, तो उसमें क्या होता है कि अनबर्न कार्बन आ जाते हैं। जैसे आपने फ्लेम का पढ़ा, आपने पढ़ा ना फ्लेम की जो लुमिनस पार्ट होता है, येलो जो पार्ट होता है, जिसको आपने मिडल जोन बोला, उसके अंदर क्या होता है कि इनकम्प्लीट कन्वेक्शन की वजह से अनबर्न कार्बन निकल जाते हैं, जो कार्बन अच्छी तरह से जल नहीं पाए, जो कि आगे चल के छोटे छोटे काले रंग के होंगे, ठीक है ना, और फिर आगे चल के वो बीमारियां पैदा करेंगे। तो ऐसे कहते हैं जैसे कि भाई नज़दीक यदि बात करें, ये झाड़ली एक थर्मल पावर प्लांट है जो रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, इसके खेत की जो चारों ओर यदि सुबह जब देखा जाता है तो सुबह धूल भरी एक परत देखने को मिलती है, इतना एयर पॉल्यूशन हो जाता है बच्चों, ठीक है ना, उसको फ्लाई एश बोलते हैं। तो शायद आपको समझ में आया होगा फ्लाई एश क्या है। अब हम आते हैं सोर्स ऑफ एयर पॉल्यूशन, ऐसे कौन कौन से सोर्स है जिससे एयर पॉल्यूशन होता है, ये तो छोटी छोटी बातें हैं। Most of air pollution is caused by the burning of fuel. ज़्यादातर एयर पॉल्यूशन होता है जब हम ईंधन को जलाते हैं, जैसे कि लकड़ी, cow dung cake, coal, kerosene, petrol, diesel in homes, motor vehicles, automobile इसमें आती हैं, factories and thermal power plant and etcetera. बहुत ज़्यादा है, लगभग इन्हीं के जलाने से होता है। The various source of air pollution are given below. अब इनके पास जो सोर्स है वो कहाँ से आता है, देखो जो स्मोक है वो emitted from homes by the burning of fuels like, जब हम अपने घर में काउ डंग केक जैसे उबले हुए लकड़ी हुई, केरोसिन ऑयल या कोयल है, जब इनको जलाते तो क्या निकलती है, स्मोक निकलती है, है ना। Exhaust gas emitted by motor vehicles, जब ये जैसे ये दिखा रखी है, ये एग्जास्ट गैस है, ठीक है ना। जब कब कब बनी, जब इसमें पेट्रोल या डीजल को क्या किया जाता, जलाया जाता है और इसे क्या निक-, इसकी वजह से क्या हो जाता है, air pollution. Motor vehicles are the major cause of air pollution. ज़्यादातर बड़े बड़े शहरों में जो एयर पोल्यूशन है वो मोटर व्हीकल्स की वजह से, जैसे दिल्ली जैसे शहरों में बहुत ज़्यादा एयर पोल्यूशन है मोटर व्हीकल्स की वजह से, है ना।
तीसरी थर्ड स्टेप है smoke emitted by factories and thermal power plant due to burning of coal cause air pollution. जो कहता है कि जो थर्मल पावर प्लांट है, है ना, वो स्मोक इमिट करता है कब, जब कोयल को जलाया जाता है, और जिसकी वजह से क्या बनता है बच्चों, एयर Pollution. ऑयल रिफाइनरी, जहाँ ऑयल से पेट्रोलियम जैसे मैं बताया था निकाला जाता है, उससे, उससे पेट्रोल अलग किया जाता है, डीजल अलग किया जाता है, तो जब वहाँ पे ये प्रोसेस किया जाता है तो उसकी वजह से भी एयर Pollution होता है। स्टोन क्रशर, जिसमें हम क्या करते हैं, बड़े-बड़े पत्थरों को छोटे-छोटे पत्थरों में बजरी वगैरह में कर देते हैं। सीमेंट फैक्ट्रीज, है ना, ये जो फैक्ट्री है इनके अंदर से भी क्या होता है भाई, एयर Pollution. और बच्चों रेफ्रिजरेटर और एसी एयर कंडीशन के अंदर और जो स्प्रे आती है इनकी वजह से भी कौन सा Pollution होता है, एयर Pollution, क्योंकि यहाँ से निकलता है आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन, सीएफसी निकलता है। स्मोकिंग काज एयर Pollution, धुआं जो स्मोक करते हैं, बीड़ी सिगरेट वगैरह पीते हैं, उनसे भी, उनके पीने से भी क्या होता है बच्चों, एयर Pollution होता है। All the above source of air pollution are man made. देखो नेचर कभी खुद नहीं करती Pollution, इंसान ही एयर पोल्यूट करता है। तो ये सारे के सारे क्या है, मैन मैन मेड सोर्सेज हैं, ठीक है ना। Forest fire and volcanic equations are two natural resources of air pollution. देखो कुछ हद तक नेचर कर, नेचर नहीं करती, पर थोड़ी बहुत कभी-कभी क्या हो जाता है, जैसे कि जंगल में या वोल्केनो ज्वालामुखी फट जाता है, उससे भी क्या हो जाता है, नेचर एयर Pollution हो जाता है। पर यदि हम ना करें तो नेचर की इतनी अपने पास क्षमता है कि वो इस एयर Pollution को एडजस्ट कर भी सकती है बच्चों, पर वो इतना नहीं कर सकती कि ये भी हो जाए, ऊपर से मैन मेड सोर्स भी एयर Pollution करने लग जाए, तो फिर ये ज़्यादा हो जाता है नेचर के अंदर, जिससे फिर एयर Pollution बिल्कुल क्लियर दिखने लग जाता है। अब क्या होगा यदि एयर Pollution हो जाता है, तो भाई देखो ये मैं आपसे नाम बता रहा हूँ, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड, ये अलग-अलग इफेक्ट है। ये कब निकलती है, जब कोयल को जलाया जाता है, है ना, थर्मल पावर प्लांट के अंदर। सल्फर डाइऑक्साइड इज आल्सो, और पेट्रोल डीजल को जलाया जाता है तब भी निकलती है मोटरसाइकिल के अंदर। Actually the fuel such as coal, petrol, diesel contain some sulphur as impure. Actually क्या होता है कि जो कोयला, पेट्रोल, डीजल होता है उनके अंदर सल्फर होता है, पर वो इम्प्योर होता है, शुद्ध नहीं होता, इम्प्योर होता है। और उसको जलने पर कौन सी गैस निकलती है, सल्फर डाइऑक्साइड। चलो मैं अंडरलाइन कर देता हूँ, तो मैं यहाँ से पढ़ रहा हूँ। Actually the fuel such as coal, petrol, diesel contain sulphur as impurity which burns to produce sulphur dioxide gas. Oil refinery also emit sulphur dioxide gas into air. Oil refinery जहाँ पे ऑयल को रिफाइंड किया जाता है वहाँ पे से भी सल्फर डाइऑक्साइड निकलती है। Sulphur dioxide gas in a gas in the polluted air cause respiratory problem. ये पूछा जाता है कि सल्फर डाइऑक्साइड क्या प्रॉब्लम क्रिएट करती है, तो आप बोलोगे respiratory problems. It may be cause permanent lungs damage, इससे हमारे लंग्स भी डैमेज हो जाते हैं, ठीक है ना। तो ये जरूर पूछेगा कि ये कहाँ से निकलती है और इसके क्या इफेक्ट है, तो ठीक है ना। और इसकी वजह से कौन सी गैस, कौन सी रेन बनती है? एसिड रेन बनती है। कौन सी बनती है बच्चों? एसिड रेन बनती है। और इस एसिड रेन की वजह से बच्चों आगे चल के पढ़ोगे न, ये एक्वेटिक एनिमल को भी मार गिराती है, जैसे समुद्र में जो रहने वाले समुद्री जीव हैं, सोइल के अंदर जो छोटे छोटे जीव हैं उनको नहीं छोड़ती, ट्रीज़ को नहीं छोड़ा जाता, बिल्डिंग और हिस्ट्रिकल मूवमेंट्स जो हैं उनको भी ख़त्म कर देती है बच्चों, ठीक है ना। अब हम बात करें किसकी, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स की बात करें तो नाइट्रोजन ऑक्साइड प्रोड्यूस होती है किससे? जब हम कोयल, पेट्रोल, डीजल इनको जलाते हैं, जैसे कि उसमें भी हुआ था, है ना। ये भी कोयले के जलाने से बनता है। और actually the high temperature produce by the burning fuels like petrol, diesel, है ना, and coal makes some of the nitrogen and oxygen of air into combine to form nitrogen oxide. कहता है कि actually the high temperature produce by burning of fuel, जब भाई किसी चीज़ को जलाया जाता है तो गर्मी तो होगी वहाँ पे, है ना, तो some of the nitrogen and oxygen of air to combine, तो क्या होता है, तो कुछ नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, है ना, मिल जाती हैं और क्या बना देती हैं, नाइट्रोजन ऑक्साइड, क्योंकि ऑक्सीजन का ओ, नाइट्रोजन का एन, तो क्या बन गया, nitrogen oxide. Oil refinery also produce nitrogen oxide into air. देखो जो यहाँ थे वो भी यहीं पे ही है। अब ये कहाँ अटैक करती है, ये ब्रेथिंग सिस्टम के ऊपर करती है, ठीक है ना। आ रहा हूँ। Nitrogen oxide attack breathing system, ठीक है ना, and lead to lungs congestion. They also attack skin, ये स्किन पे भी अटैक करती है बच्चों, ठीक है ना। लंग्स के साथ साथ ये किस पे करती है, स्किन के ऊपर भी करती है। Just like sulphur dioxide, nitrogen oxide present in polluted air to produce acid rain. ये भी एसिड रेन बनाती है, दोनों रेन बनाती हैं बच्चों, ठीक है ना। चलिए फिर है smog is deadly air pollutant which is formed by the combination of smoke and smoke and fog. देखो स्मोक किससे मिलके बना है, तो स्मोक दो से बना है, स्मोक एंड फॉग। तो स्मोक और फॉग से मिलके बनता है स्मोक। अब बोलोगे फॉग क्या है? The minute water particle suspended in air near the surface of earth during cold weather in winter is called fog. धुंध तो आपने सुनी होगी, उसी को ही फॉग कहते हैं। जब पानी की छोटी छोटी बूंदें हवा में लटकने लग जाती हैं अर्थ के सरफेस के ऊपर, जब ठंडा मौसम हो तो उसको क्या बोलते हैं, फॉग बोलते हैं। अब जब, जब ये दोनों मिल जाती है ना तो क्या बन जाता है, स्मोक। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में कार्बन मोनोऑक्साइड आगे पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए।